हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का RVeduTube में। तो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए एक क्वेश्चन लेकर के आया हूँ। ये क्वेश्चन क्लास नाइन्थ की मैथ से lines and angles चैप्टर से लिया गया है। ये क्वेश्चन एक्सरसाइज 6.2 का क्वेश्चन नंबर वन है। तो इस video में हम इस क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। आप बस video को ध्यान से देखिए, अंत तक देखिए। video पसंद आए तो video को लाइक कीजिए, दोस्तों को भी शेयर कीजिए। चैनल पर नए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपकी कोई क्वेरीज है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में राइट कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं इस क्वेश्चन में हमसे क्या पूछा गया है। क्वेश्चन है हमारे पास, in figure 6.28 find the values of x and y and then show that AB parallel to CD। ये पैरेलल का सिंबल है। ये देखो, ये एक हमारी लाइन है AB और एक दूसरी लाइन है CD। तो हमें ये दिखाना है लास्ट में कि ये पैरेलल हैं आपस में, और इसमें x की वैल्यू फाइंड करनी है और y की वैल्यू फाइंड करनी है, यानी एंगल x और एंगल y को क्या करना है, फाइंड आउट करना है। तो चलिए फिर सॉल्यूशन देखो। सबसे पहले अगर आप इस पॉइंट पर देखो तो ये एक स्ट्रेट लाइन है और ये एक रे यहां से निकल रही है, तो ये एंगल और इस एंगल का सम 180 डिग्री होगा बाय लीनियर पेयर। ठीक है, तो यहां पर लिख सकते हैं we have 50 degree plus x is equal to 180 degree. अब रीजन हो जाएगा यहाँ पर लीनियर पेयर। ठीक है, तो यहाँ पर देखो जब इसको सॉल्व करेंगे तो ये 50 इधर प्लस है, उधर जाके माइनस हो जाएगा, तो ये हो जाएगा x is equal to 180 degree minus 50 degree. Okay, तो आंसर कितना आएगा, आंसर आ जाएगा 130 डिग्री। ठीक है, एंड अब y के बारे में देखो, जैसे ये एंगल y है, ठीक, और ये उसके अपोजिट में है, तो ये वर्टिकली अपोजिट एंगल यहाँ पर लगाएंगे। अगर कोई दो लाइनें हैं आपस में इंटरसेक्ट करती हैं तो ये आमने सामने के जो एंगल होते हैं, जैसे कि ये वाला इसके इक्वल हो जाएगा, ये वाला इसके इक्वल हो जाएगा। तो यहाँ पर देखो बिल्कुल वैसा ही हो रहा है, एक लाइन ये है और एक लाइन ये है, एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर रहे हैं, तो ये वाला जो एंगल है y वो इक्वल टू हो जाएगा 130 डिग्री के। ठीक है, तो यहाँ पर लिखेंगे y is equal to 130 degree. इसका रीजन होगा vertically opposite angle, vertically opposite angle.
ओके, अब ध्यान से देखना, ये जो है x भी 130 डिग्री है और y भी 130 डिग्री है, तो इस प्रकार से दोनों एंगल क्या हुए, इक्वल। अब दूसरी बात बताता हूं मैं आपको, जैसे अगर कोई दो पैरेलल लाइनें हैं और ये ट्रांसवर्सल है उसको कट कर रहा है, तो मान लीजिए उसके अल्टरनेट इंटीरियर एंगल इक्वल हो जाएं तो ये लाइनें क्या होंगी, पैरेलल, ठीक। तो इसमें हमें ये बताना है कि ये लाइनें पैरेलल हैं, तो उसके लिए हमें ये वाला एंगल और इस वाले एंगल को इक्वल बताना होगा। तो यहाँ पर राइट करेंगे because transversal intersect lines AB, ये देखो ये लाइन AB है और ये लाइन CD है, AB and CD, ठीक है, and angle X and Y are alternate interior angle. अब देखो ये आपस में इक्वल भी हैं, सच दैट, सच दैट, अब मेरे पास स्पेस नहीं है तो मैं यहीं पे लिख देता हूं such that angle x is equal to angle y। क्या चीज, angle x is equal to angle y। तो मैं यहाँ पर बोल सकते हैं देयरफॉर, देयरफॉर ये वाला, ये जो ए बी है वो पैरेलल हो जाएगा सी डी के, A B parallel to C D, और यही हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। यहाँ पर हमने प्रूव्ड कर लिया, ठीक है। तो ये हमारा इस क्वेश्चन का आंसर हुआ। आप चाहो तो राइट डाउन कर लो या फिर वीडियो को पॉज करके स्क्रीनशॉट ले लो।
तो दोस्तों कमेंट बॉक्स में बताएं कि वीडियो आपको कैसा लगा। वीडियो अगर जरा भी पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। अगर इस चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें। हम मिलेंगे अगले वीडियो में अगले क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए थैंक यू क्लास।